नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम दसवीं क्लास का डाटा एंट्री ऑपरेशंस का असाइनमेंट सॉल्व करेंगे जिसका माध्यम हिंदी है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। यह असाइनमेंट 20 नंबर का होगा, इसके अंदर सभी प्रश्न करने हैं, सभी के अंक प्रश्नों के सामने दिए गए हैं। तो चलते हैं प्रश्न की ओर। टिप्पणी एक, सभी प्रश्नों के उत्तर देने अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सामने दिए गए हैं। टू, उत्तर पुस्तिका के प्रथम पृष्ठ पर ऊपर की ओर अपना नाम, अनुक्रमांक, अध्ययन केंद्र का नाम और विषय स्पष्ट शब्दों में लिखिए। एक, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। क, राहुल अपने कंप्यूटर का उपयोग करके एक पत्र टाइप करना चाहता है। इसके लिए वह कौन सा एप्लीकेशन इस्तेमाल कर सकता है? उन चरणों को लिखें जिनका उसे पालन करना चाहिए। उत्तर, राहुल अपने कंप्यूटर का उपयोग करके एक पत्र टाइप करना चाहता है। वह माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का उपयोग कर सकता है यदि यह किसी संस्थान के लिए छुट्टी का पत्र था। दिनांक X X X X X X X X, स्थान शहर का नाम। को आदरणीय प्रिंसिपल सर, ट्रिपल एक्स विभाग, ट्रिपल एक्स कॉलेज। प्रेषक, आपका नाम, आपका विभाग, आपका रोल नंबर। उप संबंधित। आदरणीय महोदय, यह मेरे व्यक्तिगत कार्य के संबंध में एक छुट्टी पत्र है जो मेरे पास दिनांक X X X X X X X X पर है, इसलिए मुझे X X X X X X X X पर एक दिन की छुट्टी चाहिए। तो क्या आप मुझे एक दिन की छुट्टी की अनुमति प्रदान कर सकते हैं? धन्यवाद सर। आपका आज्ञाकारी। नाम, हस्ताक्षर। दो, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। क, किसी फाइल या फोल्डर को खोजने के लिए विभिन्न चरणों की सूची बनाएं। उत्तर एक, स्टार्ट पर क्लिक करें और सर्च पर क्लिक करें। दो, विंडो के बाईं ओर से सभी फाइलों और फोल्डरों का चयन करें। तीन, खोजे जाने वाली फाइल में मौजूद कोई शब्द या वाक्यांश टाइप करें या टाइप करें। चार, यदि आप किसी भी जानकारी को नहीं जानते हैं तो एक या अधिक शेष विकल्पों का चयन करें। तीन, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। क, निम्नलिखित की कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजियाँ लिखिए। एक, रिप्लेस बटा बदलें। दो, प्रिंट मुद्रित कर। तीन, अंडू बटा पूर्ववत करें। चार, सेव या सहेज। उत्तर एक, कंट्रोल प्लस एच, दो, कंट्रोल प्लस पी, तीन, कंट्रोल प्लस जेड, चार, कंट्रोल प्लस एस।
चार निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग 100 से 150 शब्दों में दीजिए। क एमएस वर्ड की चार प्रमुख विशेषताएं लिखिए। उत्तर एमएस वर्ड की चार महत्वपूर्ण विशेषताएं। एक डिजाइन। आप टेम्पलेट बना या चुन सकते हैं या एमएस वर्ड की इस विशेषता का उपयोग करके डिजाइन टैब के अंतर्गत वह डिजाइन है जिसमें आप अपना दस्तावेज रखना चाहते हैं। दो मेल मर्ज। यह एक ऐसा फंक्शन है जो आपको कमोबेश समान टेक्स्ट वाले बड़ी संख्या में अक्षरों दस्तावेजों को प्रिंट करने की अनुमति देता है। तीन फॉर्मेटिंग। वर्ड प्रोसेसर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग दस्तावेज बनाने, संपादन, फॉर्मेटिंग और प्रिंटिंग के लिए किया जाता है। यह एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसका उपयोग विशेष रूप से किया जाता है। चार वर्डार्ट जोड़े। एक सम्मिलित करें टैब पर टेक्स्ट समूह में वर्डार्ट पर क्लिक करें और फिर अपनी इच्छित वर्डार्ट शैली पर क्लिक करें। दो अपना टेक्स्ट दर्ज करें। आप किसी आकृति या टेक्स्ट बॉक्स के साथ साथ वर्डार्ट के टेक्स्ट में भी भरण या प्रभाव जोड़ सकते हैं। पाँच निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग 100 से 150 शब्दों में दीजिए। क निम्नलिखित के लिए चरण लिखिए। एक पेज पर बॉर्डर लगाने के लिए। दो पैराग्राफ स्पेसिंग लागू करने के लिए। उत्तर एक किसी पेज पर बॉर्डर लगाने के लिए डिजाइन पेज बॉर्डर्स पर जाए। बॉर्डर और शेडिंग बॉक्स में अपना बॉर्डर डिजाइन करें। बाईं ओर सेटिंग के अंतर्गत अपनी इच्छित बॉर्डर शैली चुनें। यदि आप बॉर्डर हटाना चाहते हैं तो कोई नहीं चुनें। दो पैराग्राफ स्पेसिंग लगाने के लिए होम टैब पर जाएं। पैराग्राफ समूह के भीतर लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग आइकन पर क्लिक करें। पैराग्राफ रिक्ति के लिए अलग अलग पूर्व निर्धारित विकल्प दिखाने वाली एक सूची दिखाई देगी। उस नंबर पर क्लिक करें जिसे आप लाइन स्पेसिंग के लिए चाहते हैं। छः नीचे दी गई परियोजना में से कोई एक परियोजना तैयार कीजिए। आई ख निम्नलिखित एक कक्षा का वर्षवार परिणाम है। इन आंकड़ों का एक आरेख ग्राफ बनाने के चरण लिखिए। उत्तर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और अगर आपको असाइनमेंट की Pdf चाहिए या हाथ से लिखे असाइनमेंट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमारे WhatsApp Number पे संपर्क करें। धन्यवाद।